पंजाब में धुंध के चलते 35 गाड़ियां टकराईं, 10 स्टूडेंट्स की मौके पर मौत। हादसे के वक्त कॉलेज स्टूडेंट बस का इंतजार कर रहे थे, इसी दौरान उन्हें डंपर ने कुचल दिया। इस वजह से आपस में टकराई कई गाड़ियां हुआ ये हाल। इस वजह से आपस में टकराई कई गाड़ियां हुआ ये हाल। यूपी के एटा में एक्सीडेंट है, ड्राइवर को लगी झपकी और बिछ गई चौदह लाशें। यूपी के एटा में एक्सीडेंट है, ड्राइवर को लगी झपकी और बिछ गई चौदह लाशें। इस कंगारू के बाइसेप्स देख अच्छे अच्छे बॉडी बिल्डर भी चौंक जाएंगे। एक पीएससी जवान समेत छह श्रद्धालुओं की मौत। अब में जीप और बस की टक्कर, एक पीएससी जवान समेत छह श्रद्धालुओं की मौत। अचानक ढहा निर्माणाधीन पुल, एक की मौत, नौ घायल। अचानक ढहा निर्माणाधीन पुल, एक की मौत, नौ घायल। सड़क हादसे में म्यांमार के काउंसल जनरल की मौत, वाइफ समेत teen जख्मी। सड़क हादसे में म्यांमार के काउंसल जनरल की मौत, वाइफ समेत teen जख्मी। ट्रक और बस की टक्कर में दस लोगों की मौत, कई घंटे फंसी रही लाशें। ट्रक और बस की टक्कर में दस लोगों की मौत, कई घंटे फंसी रही लाशें। एमपी बाढ़, पानी की वजह से सागर में गिरा मकान, सात की मौत। एमपी बाढ़, पानी की वजह से सागर में गिरा मकान, सात की मौत। तेज रफ्तार कार का दिखा कहर, पाँच सेकंड में छह लोगों को रौंदा। तेज रफ्तार कार का दिखा कहर, पाँच सेकंड में छह लोगों को रौंदा। सिंगर अभिजीत के साथ सीएम ने ऐसे किया शहीदों को सलाम। सिंगर अभिजीत के साथ सीएम ने ऐसे किया शहीदों को सलाम। हादसे के बाद गाड़ियों की हालत। bathinda, यहाँ बुधवार सुबह धुंध के चलते कई गाड़ियों के आपस में टकराने से दस स्टूडेंट्स की मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक हादसे के वक्त कॉलेज स्टूडेंट बस का इंतजार कर रहे थे, इसी दौरान उन्हें डंपर ने कुचल दिया। स्टूडेंट्स की मौके पर ही मौत हो गई। सत्रह लोग गंभीर रूप से जख्मी हैं। हादसे की सूचना मिलने पर छह एम्बुलेंस मौके पहुंच गईं, जिन्होंने ग्यारह घायलों को प्राइवेट हॉस्पिटल और पांच को bathinda सिविल हॉस्पिटल में भर्ती कराया। पंजाब सरकार ने दिया एक से एक लाख का मुआवजा। bathinda के डिप्टी कमिश्नर दीप्रवा लाकरा ने कहा कि पंजाब सरकार ने मृतकों के परिजन को एक से एक लाख और घायलों को पचास हजार रुपए का मुआवजा देने का ऐलान किया है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ट्वीट कर कहा, इस बारे में मंत्री और bathinda के एमएलए मनप्रीत बादल से भी बात की है। बादल को राहत और बचाव कार्यों की मॉनिटरिंग के लिए कहा है। ऐसे हुआ हादसा। आई विटनेस के मुताबिक सुबह आठ बजे के करीब तेरह स्टूडेंट सड़क के किनारे बस का इंतजार कर रहे थे। तभी एक तेज रफ्तार डंपू पर लोगों को उनकी तरफ आता दिखाई दिया। उन्होंने डंपर को रुकने का इशारा भी किया, लेकिन धुंध के कारण ड्राइवर देख नहीं पाया। कुचलने से मौके पर ही दस स्टूडेंट की मौत हो गई। इसके बाद धुंध ज्यादा होने से के बाद एक पैंतीस से छत्तीस गाड़ियां आपस में टकरा गईं। हादसे के बाद अब प्रशासन ने बदला स्कूलों का Time टेबल। पिछले तीन चार दिनों से लगातार ठंड और धुंध बढ़ने के बाद भी प्रशासन ने कोई कदम नहीं उठाया था, लेकिन अब इस हादसे के बाद स्कूलों की टाइमिंग बदलने का ऐलान कर दिया गया है। bathinda जिले में अब school सुबह साढ़े नौ बजे से ढाई बजे तक खुलेंगे।
जबकि इसके पहले बुधवार तक सुबह आठ बजे ही खुल रहे थे। फरीदकोट फाजिलका road पर हुए हादसे में मंगलवार को चली गई थी छह की जान। फरीदकोट फाजिलका road पर मंगलवार सुबह रोडवेज बस ट्रायले से टकरा गई, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई, आठ लोग जख्मी हैं। हादसे की वजह धुंध के बीच ट्रक का ओवरटेक करना बताया गया।